नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar बोर्ड की परीक्षा में हुआ बड़ा बदलाव। Janata Darbar में CM Nitish ने हाथ जोड़कर देर से पहुंचे अफसर को किया स्वागत। Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में मिले एक नए कोरोना मरीज। नए साल में खुलेंगे कई कारखाने, Sameer Mahaseth. वर्ल्ड कप के लिए बीसीसीआई ने किया 20 खिलाड़ियों को शॉर्टलिस्ट। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar बोर्ड की परीक्षा में हुआ बड़ा बदलाव। Bihar बोर्ड की मैट्रिक और इंटर परीक्षा की टाइम टेबल जारी हो गई है, लेकिन अब इसमें कुछ अहम बदलाव कर दिए गए हैं, जिसे जानना विद्यार्थियों के लिए काफी जरूरी है। किए गए बदलाव के अनुसार परीक्षार्थियों को परीक्षा शुरू होने के डेढ़ घंटे बाद ही परीक्षा कक्ष छोड़ने की अनुमति दे दी जाएगी। इसके साथ ही परीक्षार्थी को पानी पीने या शौचालय जाने की अनुमति तभी दी जाएगी जब उनके वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूरे हो जाएंगे। वहीं डेढ़ घंटे के पहले ही अगर किसी परीक्षार्थी को प्यास लगती है तो उन्हें सीट पर ही पानी उपलब्ध कराया जाएगा। इन सभी नियमों को लेकर बोर्ड द्वारा परीक्षा केंद्रों को जल्द ही निर्देश जारी कर दिया जाएगा। शीतलहर के कारण 7 जनवरी तक बंद रहेंगे राजधानी Patna के सभी स्कूल। राज्य में बढ़ती ठंड और शीतलहर को देखते हुए डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने राजधानी Patna के नर्सरी से लेकर क्लास 8 तक बच्चों के प्राइवेट और सरकारी स्कूलों को बंद करने का आदेश दे दिया है। बता दें कि आदेश के अनुसार अब स्कूल 7 जनवरी तक बंद रहेंगे। डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह के द्वारा यह आदेश बीते दिन रविवार को दी गई है। डीएम के द्वारा सभी स्कूलों के संचालकों, प्रधानाध्यापकों को निर्देश दे दिया गया है कि स्कूल में 8वीं तक कक्षाओं को संचालित न करें, ठंड से बच्चे बीमार पड़ सकते हैं। वहीं जिन स्कूलों के द्वारा डीएम के आदेश का पालन नहीं किया जाएगा उन स्कूलों पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। नाव हादसे के 3 दिन बाद 7 में से एक शव हुए बरामद। बीते दिन शुक्रवार को राजधानी Patna के मनेर में महावीर टोला गांव के गंगा घाट के पास एक नाव हादसे का शिकार हो गया था, जिसमें कुल 7 लोगों के लापता होने की खबर सामने आई थी। अब हादसे के 3 दिन बाद एसडीआरएफ पुलिस के द्वारा 7 लापता लोगों में से केवल एक व्यक्ति के ही शव को मनेर थाना क्षेत्र के रतन टोला गांव के पास से बरामद किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मृतक की पहचान मनेर थाना के ब्रह्मचारी गाँव निवासी अखिलेश कुमार के रूप में की गई है। हालांकि अभी शव को पुलिस के कब्जे में ले लिया गया है और पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल भेजा गया है। वहीं अभी अन्य 6 लापता लोगों की तलाश जारी है। Janata Darbar में CM Nitish ने हाथ जोड़कर देर से पहुंचे अफसर का किया स्वागत। आज नए साल का दूसरा दिन है और नए साल पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के Janata Darbar का पहला दिन। इस दौरान Janata Darbar में मुख्यमंत्री लोगों की शिकायतों को सुनने के लिए समय पर पहुंचे तो वही अधिकारी लेट से पहुंचे। इसी कड़ी में सारी शिकायतें सुनने के बाद जब मुख्यमंत्री सचिवालय के बड़े अधिकारी नीतीश कुमार के सामने देर से पहुंचे तो नीतीश कुमार ने उनका स्वागत हाथ जोड़कर किया। उन्होंने हाथ जोड़ते हुए अफसर से कहा, आ गए, बड़ी स्वागत है आपका। जिसके बाद अफसर ने जवाब दिया, सर आ गए थे। तब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा, कहाँ आ गए थे, आप तो गायब थे, लेट काहे थे, आप सब लेट हैं।
सात जनवरी से Patna के VIP इलाकों से शुरू होगी जातीय जनगणना। Bihar में सात जनवरी से राजधानी Patna के VIP इलाकों से जातीय जनगणना की शुरुआत हो रही है, जिसमें सरकारी आवासीय भवनों में रहने वाले माननीयों के अलावा अधिकारियों के मकानों की भी गिनती की जाएगी। मिली जानकारी के अनुसार जातीय जनगणना के पहले चरण में प्रत्येक मकान पर नंबर डाला जाएगा और गणना के लिए जाने वाली कर्मी फॉर्म में मकान नंबर दर्ज करने के साथ साथ घर में रहने वाले सदस्यों की संख्या व उनके नाम और उस घर के मुखिया का नाम भी दर्ज करेंगे। जानकारी के लिए बता दें कि पहले चरण की शुरुआत सात जनवरी से हो रही है, जो कि इक्कीस जनवरी तक चलेगी। वहीं इसके दूसरे चरण की शुरुआत एक अप्रैल से होगी, जो कि तीस अप्रैल तक चलेगी। Bihar निकाय चुनाव में दो पदों पर जीते गए उम्मीदवारों को देना होगा इस्तीफा। हाल ही में Bihar में नगर निकाय चुनाव खत्म हुआ है। चुनाव में खड़े होने वाले कई उम्मीदवार ऐसे भी थे जो एक से अधिक पद अर्थात दो पदों पर चुनाव लड़ रहे थे। इनमें से जिन उम्मीदवारों ने दो पदों पर जीत हासिल की है, उन्हें किसी एक पद से पंद्रह दिनों के अंदर इस्तीफा देना होगा। आपको बता दें कि दो पदों पर जीत हासिल करने वाले प्रत्याशियों को लिखित रूप से व्यक्तिगत तौर पर इस्तीफा देने का निर्देश दिया गया है। साथ ही साथ यदि उम्मीदवार द्वारा निर्धारित समय में इस्तीफा नहीं दिया गया तो जीते गए दोनों ही पदों को रिक्त मान लिया जाएगा। Bihar में कुरियर के जरिए होती है शराब की डिलीवरी। Bihar में शराबबंदी लागू है, इससे तो सभी वाकिफ है, लेकिन फिर भी राज्य में अवैध तरीके से लोग इस कारोबार से जुड़े हैं और आए दिन शराब के कारोबार के लिए नए नए तरीकों का इस्तेमाल करते नजर आते हैं। इसी कड़ी में ताजा मामला सीतामढ़ी के मेहसौल ओपी क्षेत्र के शांति नगर मोहल्ले का है, जहां कुरियर कंपनी के माध्यम से शराब को दूसरे राज्य से मंगवाया गया था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मामले का खुलासा तब हुआ जब कंपनी के डिलीवरी बॉय से इस कुरियर की डिलीवरी करने पर मना कर दिया गया, जिसके बाद उस लड़के को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। इसके बाद सभी के द्वारा जमकर हंगामा किया गया और इसकी सूचना पुलिस को दी गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने जांच पड़ताल की और भारी मात्रा में गोदाम से शराब की खेप बरामद की और साथ ही कुरियर कंपनी के प्रबंधक सहित तीन को गिरफ्तार भी किया। नए साल पर Commercial gas cylinder होगा महंगा। बीते दिन से नए साल की शुरुआत हो गई है और ऐसे में रेस्टोरेंट और होटलों में खाने वाले लोगों को जोड़ों का झटका लग गया है। दरअसल नए साल के मौके पर Commercial gas cylinder के दामों में बढ़ोतरी कर दी गई है। बता दें कि Commercial gas cylinder में कुल पच्चीस रुपए की बढ़ोतरी की गई है। हालांकि घरेलू गैस की कीमत में किसी प्रकार की कोई बढ़ोतरी नहीं की गई। गैस सिलेंडरों की कीमत में आखिरी बार बदलाव 6 जुलाई 2022 को किया गया था, जिसमें घरेलू सिलेंडर में पचास रुपए की बढ़ोतरी की गई थी। वहीं पिछले एक साल में घरेलू गैस की कीमत में कुल एक सौ तिरपन दशमलव पांच रुपए की बढ़त दर्ज की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि साल 2022 में घरेलू गैस की कीमत को चार बार बदला गया है। Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में मिले एक नए कोरोना मरीज। Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में पचास हजार आठ सौ तिहत्तर कोरोना जांच किए गए, जिसमें एक नए केस सामने आए हैं। नया संक्रमित भागलपुर जिले से मिला है, जिनका फिलहाल इलाज चल रहा है, जिसके बाद वर्तमान में प्रदेश में एक्टिव केस की कुल संख्या सत्रह है। बता दें कि Bihar में कोरोना मरीजों का रिकवरी प्रतिशत अंठानवे दशमलव पाँच।
पाँच तीन प्रतिशत है। इस बात की जानकारी Bihar स्वास्थ्य विभाग के द्वारा ट्वीट शेयर कर दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत के द्वारा दिए गए निर्देश के बाद अभी राज्य में जो भी लोग कोरोना पॉजिटिव पाए जा रहे हैं, उनका जीनोम सीक्वेंसिंग आईजीआईएमएस में कराना सुनिश्चित कराया जा रहा है। नए साल में खुलेंगे कई कारखाने, Sameer Mahaseth. उद्योग मंत्री समीर कुमार महासेठ के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार नए साल में कई उद्योग खुलने वाले हैं, जिसमें इथेनॉल और खाद्य प्रसंस्करण के कई नए कारखाने शामिल होंगे। बता दें कि इसकी प्रक्रिया अंतिम चरण में है। विभाग का बजट तीन हजार करोड़ से अधिक का हो गया है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा उद्योग विभाग के प्रति बढ़ते विश्वास को दिखाता है। सरकार के द्वारा उद्यमिता के वातावरण के निर्माण के लिए लगातार कई योजनाओं के माध्यम से प्रयास किया जा रहा है। इसके साथ ही स्टार्टअप करने वाले को वर्किंग स्पेस देने की पहल भी शुरू की गई है। Bihar के कई जिलों में औद्योगिक क्षेत्रों में आधारभूत ढांचे को मजबूत बनाने के लिए लगातार काम चल रहा है। Tarkishore प्रसाद का बड़ा दावा, जेडीयू के कई एमपी एमएलए भाजपा के संपर्क में। भाजपा के कद्दावर नेता और Bihar के पूर्व डिप्टी सीएम Tarkishore प्रसाद ने जेडीयू को लेकर एक बड़ा दावा किया है। उनके द्वारा किए गए दावे के अनुसार जेडीयू के कई सांसद और विधायक भाजपा के संपर्क में हैं। इसके साथ उन्होंने यह भी कहा है कि आने वाले समय में जेडीयू के कई नेता भाजपा का दामन थाम लेंगे। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार का राजनीतिक भविष्य संकट में है और हमने पूरा देश घूम कर देख लिया, उनके लिए कहीं पर कोई स्थान नहीं है। अब मुख्यमंत्री की स्थिति न घर की और न घाट की होने वाली है। Bihar में Bharat Jodo Yatra इस इस जिले से होकर गुजरेगी। कांग्रेस पार्टी की Bharat Jodo Yatra की शुरुआत Bihar के बांका जिले से 5 जनवरी से शुरू हो रही है, जिसमें कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे प्रमुख रूप से शिरकत करेंगे। हालांकि अब इस यात्रा के लिए रूट चार्ट जारी कर दिया गया है, जिसके अनुसार यह यात्रा बांका से शुरू होगी और पहले दिन का पड़ाव सात दशमलव तीन किलोमीटर के बाद होगा, जिसके बाद दूसरे दिन छह जनवरी को ढाका मोड़ से शुरुआत होगी। तीसरे दिन की शुरुआत इंग्लिश मोड़ पर आम सभा से होगी। रात्रि विश्राम भागलपुर के संत पथिक स्कूल में किया जाएगा। चौथे दिन यानी कि 8 जनवरी को 16.5 किलोमीटर की यात्रा होगी और रात्रि में विश्राम हबीबपुर में होगा। पांचवें दिन 22.8 किलोमीटर की यात्रा होगी और विश्राम सयादेव महाविद्यालय गोरीपुर भागलपुर में होगा। छठवें दिन यात्रा 24 किलोमीटर की होगी, वहीं रात्रि विश्राम खगड़िया में होगा। नीतीश कुमार छोड़ेंगे कुर्सी, सुशील मोदी ने जताई संभावना। Bihar सरकार के पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सदस्य सुशील कुमार मोदी ने Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को अपने पद की कुर्सी छोड़ने को लेकर संभावना जताई है। उन्होंने सभी लोगों को नव वर्ष की बधाई देते हुए कहा कि इस वर्ष नीतीश कुमार को अपनी कुर्सी छोड़नी होगी। महागठबंधन के कई लोग एनडीए से जुड़ेंगे। इसके साथ ही नीतीश कुमार को शराबबंदी की समीक्षा करनी होगी और भाजपा एक बार फिर से देश के नौ राज्यों में अपनी सरकार बनाएगी। लालू यादव नीतीश कुमार को अपनी कुर्सी तेजस्वी यादव को सौंपने के लिए बाध्य करेंगे। इसके अलावा नीतीश कुमार को हाईकोर्ट के दबाव में तथाकथित पिछड़ा वर्ग आयोग की वह रिपोर्ट सार्वजनिक करनी होगी।
वर्ल्ड कप के लिए बीसीसीआई ने किया 20 खिलाड़ियों को शॉर्टलिस्ट। बीसीसीआई के द्वारा रिव्यू मीटिंग में 2023 वर्ल्ड कप की तैयारियों को लेकर कई अहम फैसले लिए गए हैं। बता दें कि इस दौरान बीसीसीआई के द्वारा भारत की मेजबानी में होने वाले वर्ल्ड कप को लेकर 20 प्रमुख खिलाड़ियों को शॉर्टलिस्ट किया गया है। ये वो खिलाड़ी है जिन्हें वर्ल्ड कप से पहले वर्कलोड मैनेजमेंट के लिए रोटेट किया जाएगा। हालांकि वो 20 खिलाड़ी कौन होंगे इसके बारे में अब तक कोई जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन कमेंटेटर हर्षा बोगले के द्वारा 21 खिलाड़ियों की सूची जारी की गई है जिन्हें बीसीसीआई के द्वारा शॉर्टलिस्ट किया गया होगा। उनके अनुसार जिन 21 खिलाड़ियों के नाम को शॉर्टलिस्ट किया गया है उनमें रोहित शर्मा, केएल राहुल, शुभमन गिल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, ईशान किशन, ऋषभ पंत, सूर्यकुमार यादव, संजू सैमसन, हार्दिक पांड्या, अक्षर पटेल, रविंद्र जडेजा, वाशिंगटन सुंदर, कुलदीप यादव, यजुवेंद्र चहल, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी, अर्शदीप सिंह, प्रसिद्ध कृष्णा, मोहम्मद सिराज और शार्दुल ठाकुर के नाम शामिल हैं। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी Patna में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है पिक्कू प्रदीप, रंजीत मिश्रा, रवि मोहन वर्मा, रंजीत वर्मा, सुरेंद्र कुमार बेसरा, कुश कुमार यादव, नुन्नू गोलू कुमार, अनवर करीम खान, मोहम्मद नौशद राजा, रवि शंकर, मोहम्मद सकीर हुसैन, उमेश कुमार, सदुल्लाह पलवी, के के सिन्हा, राजीव कुमार। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार राज्य में नए कारखाने खुलने से राज्यवासियों को कितना फायदा होगा? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।